हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Hot 40i phone में आप लोग auto brightness को kaise off kare सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Hot 40i phone है और इस फ़ोन में जो है आपको auto brightness को बंद कर देना है। आपके फ़ोन में जो है ऑटोमेटिकली ब्राइटनेस कम और ज़्यादा हो रहे हैं, तो आपको जो बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है गाइस, क्योंकि आपका जो ब्राइटनेस है वो कभी-कभी कम हो जा रहा है ऑटोमेटिकली, कभी-कभी खुद ब खुद जो है बढ़ जा रहा है ब्राइटनेस। तो आपको जो है इसको बंद कर देना है, auto brightness को बंद करना है। आप खुद के हिसाब से जो है ब्राइटनेस को यहाँ पर से एडजस्ट करना चाहते हो। तो कैसे आप लोग जो है इस auto, अ, brightness को जो है बंद कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। auto brightness को बंद करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का। तो इस डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं ब्राइटनेस एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन है और यहाँ पर नीचे देख सकते हैं ऑप्शन होगा एडप्टिव ब्राइटनेस का। तो अगर आपके फ़ोन में जो है ये एडप्टिव ब्राइटनेस का ऑप्शन ऑन रहेगा तो आपके फ़ोन में जो है auto brightness problem देखने को मिलेगा। ऑटोमेटिकली ब्राइटनेस जो है कम और ज़्यादा होने लग जाएंगे। अगर आपका फ़ोन थोड़ा हीट होगा तब भी ब्राइटनेस कम हो जाएगा। तो आपको क्या करना है गाइस, इस एडाप्टिव ब्राइटनेस को ऑफ कर देना है। ऑफ करते ही आपका जो ये प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Infinix Hot 40i phone में आप लोग auto brightness को बंद कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।